शांती आज 23 ओगस्ट 2022 के मुझली सुनते हैं। आज के मुझली में प्यारे बाप दादा हम बच्छों से कहते हैं। मीठे बच्चे अब यह पुराना घर छोड बाप के साथ चलना है। इसलिए इस घर अर्थात शरीर से ममत्वों मिटाते जाओ। अपने को आत्मान इश्य करो। भवी है न सभी जितना जितना आत्मान इश्य करते हैं अपने आपको नहीं इस पुरानी दुनिया से और पुराने शरीर से ममत्वों मिटता जाता है न। है हां जी बाबा। आज का प्रश्ण है यही अभीमानी बच्चों के मुख से कौन से शब्द नहीं निकलेंगे। बाबा उत्तर देते हैं मेरे मन को शांती कैसे मिले। यह शब्द देही अभीमानी बच्चों के मुख से नहीं निकल सकते। यह अभीमान वाले ही यह शब्द बोलते हैं क्योंकि उन्हें आत्मा का ज्यान ही नहीं है। तुम जानते हो आत्मा का स्वधर में ही शांत है। मन के शांती की तो बात ही नहीं। आत्मा का ओरिजनल नीचर ही शांत स्वरूप है। और मन आत्मा का ही तो सुक्ष्मपार्थ है ना मन बुद्धी संसकार। मन के शांती की बात ही नहीं क्योंकि आत्मा ओरिजनल ही शांत स्वरूप है। आत्मा अपने स्वधर्म में टिक जाये तो मन शान्त हो जाएगा। आत्मा सु परमात्मा कहने वाले इस बात को समझ नहीं सकते। यह अंडरस्टैंडिंग नहीं तो अनुभव भी नहीं। आजका गीत है मरना तेरी गली में, जीना तेरी गली में। यह आये न बाबा से वाइदा, बरेंगे भी तेरे तर पर और जी एगे भी तर तेरे तर पर, उन्होंने वाइदा किया अथ उपर करें। इछ, हम्शंती बच्चे जानते हैं पर मरना किसको कह version 5 ? आत्मा शरीर से अलग हो जाती है उनको मरना कह जाता है। यहां बच्चे जानते हैं हम जीते जी शरीर से अलग है और अपने परमपिता परमात्मा के साथ उनके धाम जाने वाले हैं, जो आत्माय जाने ही सकती है उनको योग से पवित्र बना रहे हैं, इसको कहा जाता है नौलेज, रूरु को नौलेज मिलती है, यह बच्चे बच्चे कहने वाला कौन है परमपिता परमात्मा जिसको सभी भगत याद करते हैं आत्मा समझती है पतीत पावन बाप मुक्ती जीवन मुक्ती देने वाला है उनको तो अपना शरीर है नहीं यह लोन लिया है उनको भी यह छोड़ना है और जिसका घर है उनको छोड़ना है वैसे तुम बच्चों को भी यह पुराना घर है यह आत्मा शरीर में है तो यह घर पुराना है इनमें खिड़के आदी सब है तो बाप कहते हैं बच्चे यह पुराना घर सब को छोड़ देना है मेरे साथ घर चलना है इसलिए जीते जी इस घर से ममतों मिटाते जाओ जब नई चीज आती है तो पुरानी चीज से आटोमेटिकली ममतों मिटता जाता है न है हाँ जी बाबा ममतों मिटा रहे है अपने को आत्मा निश्य करो और बाप को याद करो यह तो बच्चे जानते हैं दो चीज़े है जीव और आत्मा मनुष्य जब दुखी होते है तो जीवगात करते है आत्मगात नहीं है आत्मा तो मरती ही नहीं न यह शरीर की मृत्य हो जाती है शरीर सरने लगेगा आत्मा निकल जाएगी तो इसलिए आत्मगात नहीं होता ह बहुत बढ़ रहे हैं लोगों को ज्ञान नहीं है समझते हैं कि इससे हम अपने दुखों से मुक्ति पालेंगे प्रणतु आत्मा की सदकती भी नहीं होती और आत्मा दुखी होके अशान्त होके और भटकती है तडप में थी अकाले मृत्य हुई इसलिए आत्मा घात नहीं ह उनको छोड़ना चाहती है तुम्हारी आत्मा जानती है कि अभी हम दुखधाम में हैं यह शरीर भी पूराना घर है प्रणा ने समझाया है यह अकाल तक्त है जो छोड़कर फिर दूसरा लेना होता है तक्त के बदले घर कहना ठीक है घर में खिर्किया आदी होती है डना र足 च्क के इसलिए शरीर को घर कह सकते है और आटमा ब्रकुटी से में सत अतक्त पर बिराजित है हैं तक्त के उपर राजाई की जाती है समय त्वाड़ दुखदाम है यहां यह जरूर है आत्मा को घर अर्था नए शरीखर में जरूदेश discussion तुम जानते हो बाबा हमको शहंशा बनाने आया है पाप कहते हैं तुमको राजा का राजा बनाया जाता है तुम्हारी आत्मा जानती है यह पुराना घर छोड़ना है आत्मा को पहले सतो प्रधान घर मिलता है सतो प्रधान गुणवान आत्मा है तो शरीर भी ऐसे ही सतो प्रधान मिलता है आत्मा समझती है कैसे हम आत्मा को घर मिलता है मुँच पवित्र आत्माओं को शरीर भी ऐसे ही मिलेगा पावन बनेंगे तो पावन घर मिलेगा जरूर जब पावन बनाने वाला आए है तब तो हम पावन बनें खुद कहते हैं बच्छे तुम याद करते थे अब मैं आया हूँ कल्प कल्प इस शरीर में आकर यह यग्य रजता हूँ इनका नाम प्रम्हा रखना पड़ता है इनको एडॉप्ट किया जाता है द्रहस्त व्यभार में रहते तुम्हें बुद्धी से सब कुछ पुरानी चीजों का सन्यासकर अपने को आत्मन इश्य किया है अभी चीते जी सब संबंध तोड़ने है पाप कहते है तुम्हें इस पुरानी दुन्या में रहना नहीं है समझाया जाता है हमारी एम अब्जेक्ट है नर्से नारायन वा मनुष्य से देवता बनना वा स्वर्वय की बाद्शा ही पाना जबी समझाया है कि मनुष्य शृष्टी एक ही है जो चक्र लगाती है बढ़के जाड से भेठीजाती है उनकी आयू बहुत बड़ी होती है जाड जब नया है तब हम देवताय ही रहते है अभी तो पुराना हो गया है ने इसमें सब गरीब है 5 पैसे और व्यापार करते है अभी तुम बच्चे घ्न हम का व्यापार करते हो सबसे बड़ा और उंचा व्यापार तो यही है ज्ञान रतनों का आप से रतन ले फिर औरों को देते हो देते हैं न सभी हात उपर करें अगर ज्ञान रतन नहीं देते हैं तो बाबा कई बार उनको मुडली में एक टाइटल देता है अब तुम्हारी श्रेश्ठ हीरे जैसी बुद्धि बनती है तुम्हारा व्यापार ही है ज्ञान रतनों का ग्यान रतनों के बाद फिर वह रतन भी तुमको अताहा मिलते हैं जाया हुआ भी है सागर खीरे जवारातों की धालीले तुम्हारे आगे भेट रखते हैं तुम अब पढ़ाई और पढ़ाने वाले को ज सागर है जिसको रूप बसंद भी कहा जाता है आत्मा ग्यान रतनों का मुक से वर्णन करती है रूप बसंद कैसे रूप माना स्वरूप मिलाते है गुणों को बसंद माना जो मिला है वो ग्यान रतनों दुसरों को भी मुक से देते है रूप बसंद हुए न सभी तुम्हा तुम अम्रत्वेले उठ यह ज्यादतनों का धन्दा करो, प्रभात अच्छी होती है, कहते है राम नाम सिमर प्रभात मोरे मन, यह आत्माओं ने कहान, आत्माई कहते है ना इन शब्दों को, मन बुथी आत्मा में है, मनुष्य आभी मान में रेते हैं, तो कहते हैं मन में शान्त नहीं है, जैसे की शरीर में मन है? परणतु आत्मा कहती है में मन को बुथी को ज्यान नहीं है, मुझे शांती चाहिए। वह अपने को आत्मा समझते नहीं है. शान्त वा अशान्त आत्मा होती है आत्मा कहती है मैं अशान्त आत्मा हूं मैं शान्त आत्मा हूं जैसा जिसका अनुभव वैसा उसे सबसे शेयर करती है अभिमान वाला कहेगा हमारे मन को शान्ती कैसे मिले मन क्या है वह भी समझते नहीं है आत्मा को शान्ती मिलती है वा आ आत्मा के मंन को, पहले तो आत्मा को जानना पड़े न, तब आत्मा की सुक्ष्म शक्तियूं को जान सके. आत्मा का स्वधर्म, शान्त है, यह शरीर तुम्हारे ओर्गन्स है, इनसे चाहे काम लो, चाहे स्वधर्म में टिको, सन्यासी भी इस बात को नहीं जानते, भड़ तो कह देते आत्मा सो परमात्मा, परमात्मा सो आत्मा, परन्तु ताकत कैसे मिले, जो शान्ती में रह सके, जब बाप को याद करे तब ही ताकत मिले, सिफ शान्ती से भी कोई फायदा नहीं, हम समझते हैं हम आत्मा सो पर्मात्मा, हम आत्मा पर्मात्मा के लोग में चली जाएंगी और पुछ भी नहीं जानते, उनर जनम को भी भूल जाते है, 84 जनमों को भी भूल जाते है, बाप सम्झाते हैं तुम समझते हो कि अभी हमें बाप के गले का हार बनना है अब असुल उस बाप के गले के हार है असल में उस बाप के गले के यहार थे और अभी फिर से बने है अब नाटक पूरा होता है नाटक में एक्टर खिलते भी रहते है और टाइम भी देखते रहते अभिनाटक पूरा होता है, बाकी इतना टाइम है, टाइम पूरा हुआ, सब एक्टर आकर खड़े हो जाते है, फिर ड्रेस बदली कर घर चले जाते है, पुबभु तुम्हारा भी ऐसे ही पार्ट है, पाप आया है लेने लिए, यह प्रश नहीं नहीं उठता, आत्माय वहां हुँगी कंदम नहीं, हमारा काम है वर्शा लेना, जरूरा आत्माय हुँगी तब तो आती रहती है ना, अब भी भी आती रहती है तब तो बर्थ कंट्रोल आदी करते है आत्माओं को वहां से स्टेज पर आना ही है फिर बर्थ कंट्रोल क्या करेंगी जो कुछ भी बची कुछी आत्माइं है सब आएंगी इसलिए तो बृद्धी होती है न पृद्धी होनी ही है ये भी ड्रामा में नोध है ये तुम बच्चों को पता है जो कुछ पिछाडी वाले रहे हुए होंगे वह आते जाएंगे जैसे मच्छर देखो रात को आए और सुबह को देखो तो सब मरे हुए होंगे फरन्तु उनका कोई हिसाब किताब थोड़ी है यह जो बड़े-बड़े साइंस दान है वह कितना माथा मारते रहते हैं भोज करते रहते हैं जैसे ज्ञान की उचाई है तो माथा भी कम नहीं है देखो आसुरीमत पर क्या-क्या बना रहे है श्रीमत क्या कहती है और साइंस वाले क्या करते रहते हैं सुख भी है तो इन च में एक तान से दूसरे स्थान पर पहुचा देती है मिसाईल्स अटोमिक बॉंब स्थोबने हैं वो बहुत कम समय में मिनाश भी तो कर देंगे न साइन्स और साइलेंस तुम सदय हुए बाप को याद करते रहते हो साइलेंस में उनको फिर साइन्स का कितना घमंड है कितने एरोप्लेन बारू दादी है, साइन्स पर साइलेंस की विचय होती है, कई कहते है मन जीते जगत जीत, परन्तु माया जीते जगत जीत कह सकते है, आत्मा अशरीरी हो बाप के पास चली जाएगी, चलना हैं सभी को रिटेन जर्नी के लिए रेडी है न, हान जी बाबा, क जरूर आँगे परिक्षा लेंगे बाबा तब तो पर्ता चलेगा, कितनी उर्द्धी होती है, कितना आगे बढ़ है, बाप तो । कहते है खी जरूर है। लगे, माम एकम याद करो। आत्मा अपने साइलेंस हो्म मुक्ति धाम में जाती है, फिर घर जाती है, उध्थी हम बाबाया है हमको ले जाएंगे, काईड बाबा ही है न, कहते है मेरे लाडले बच्चे मैं तुम को साथ ले जाऊंगा, कोई ने भी घर का रास्ता नहीं देखा है, अगर एक ने देखा हो तो बहुत देख ले, तो जाना भी सिखलावे, यहां से मनुश्य तंग होकर कहते है जावे, सत्यूग में ऐसे थोड़ी कहेंगे, सुख धाम को ही सब याद करते है, बाब कहते है, मैं सब को ले जाऊंगा, मच्छरों सद्रिश्य, वह सिर्फ कह देते है, बोद की आत्मा निर्वान धाम गई, वह कहने के लिए कह देते, अगर वह चला गया, तो बाकी सब उनकी इतनी वन्शावली कैसे जाएंगी, कोई जा नहीं सकते है, जब तक शुबाबा आकर सब को ग्यान न देवे, सब संपूर्ण न बने, बाबा आकर सपरमधाम का दर्वाजा न खोले, तब तक तो कोई जाई नहीं सकते, बाबा कहते हैं, मैं तो जा सकता हूँ न, मैं आता हूँ ले जाने के लिए, सत्युग में तो कितने थोड़े होते हैं, इस समय तो आत्माएं कितनी अताहा है, मच्छरो सदुष्य हैं न, सब को ले जाना एक बाब का ही काम है, बाब कहते है, मेरे गले का हार बनने से फिर वश्णू के गले का हार बनेंगे, के पहले पुजारी बनते है, तब रावट के हार बनते है, आख Holy SPEAKER, सुख में और पाप दूख में रहते हैं, जानते हैं सब्होब हुम का घुजू के हांजी बाबा? बाबा कहते है रावट की गले का हार पहले पहले देवी देवता धर्म वाले बनते हैं फिर और धर्म वाले आएंगे वह भी रावण के गले का हार बनेंगे अंत में सभी रावण के गले का हार बन जाते हैं यह ट्रामा का खेल ऐसा बना हुआ है जो सिवाय बाब के और कोई स समझाने के लिए नटशल में कहा जाता है एक बाप को याद करो पतित दुनिया को कैसे पावन बनाते हैं और फिर गले का हार पहले पहले कौन बनते हैं यह बुद्धी में रहना चाहिए वरोबर हम असुल में अपने बाप के गले की माला है फिर बाबा हमको सूर्यवाइब चंद्रवंशी बनाते हैं फिर रावन का राज्य होता है यह स्रिष्टी का चक्र कैसे फिरता है तुम जानते हो नंबरवार स्कूल में सब सब्जेक्ट में 100 मांक्स तो कोई नहीं लेते हैं हां कोई एक सब्जेक्ट में 100 मांक्स मिल सकती है इसमें भी मांक्स है जाइबी गुन धारण करना कितनी बड़ी सब्जेक्ट है. सारे चक्र का राज भी समझाना है. कोई में गुन कम है, मुझली अच्छे चलाते है, नंबर वार्त होते ही हैं, जो पास होते हैं, वह गले का हार बनते हैं. पाप तो perfect है, उन जैसा perfect कोई हो नहीं सकता. तो जनम मरन में आता ही नहीं है। तुम्हारी बुद्धी में कितनी नहीं नहीं पॉइंट्स है। जो और पुई की बुद्धी में बैठ नहीं सकती। यह है Godfatherly University। अगवानु आज मैं राजयोग सिखलाता हूं। समझ में आता है भारत कितना अमीर था अभी गरीब है। प्राचीन भारत बड़ा सहुकार था। उनको पैरडाइस कहते है। घर में कोई अच्छे कुलके होते हैं गरीब बन जाते हैं तो उन पर तरस पढ़ता है। कहेंगे बिचारा कितना गिर गया। फिर उनको चड़ाने की कोशिश करते है। प्रिश्चन लोगों ने भारत के पैसे बहुत लिए। उस धन से खुद सहुकार बन गए। खारत गरीब हो गया है तो फिर मदद भी देंगे नौअ। लोगों के हिसाब से मदद देते हैं। तुम जानते हो क्या हिसाब किताब है। कोई अच्छे है तो वो समझते हैं यह सब लेंदेन का हिसाब किताब फटम होता है परन्तु प्रेरख कौन है यह कोई नहीं समझते इन बातों को अभी तुम समझते हो खारत रिलीजियस था तो कितनी माईथ थी शक्तिशादी था ना सारे विश्व के मालिक थे अब सबसे गिरा हुआ है तो जरूर उनको मदद करेंगे जब लड़ाई शुरू होंगी तो खुद लड़ते भी रहेंगे मदद भी करते रहेंगे अब भी देखो देते रहते हैं मदद देते रहते हैं तो भारत भूख मर जाए परन्तु कभी ऐसे हो नहीं सकता लड़ाई तब लगेगी जब पढ़ाई पूरी हो जाए डबल अंडरलाई अभी तो पढ़ाई चल रही है ना बाबा को पढ़ाना है प्रम्हाद्वारा आदिसनातन देवी देवता धर्म की स्थापना हो रही है च्छा मीठे मीठे सिकलदे बच्चो प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रूहानी बाब की रूहानी बच्चो को नमस्ते हम रूहानी बच्चो की रूहानी मात पिता बाब दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते वहां बाबा बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया दूसरी पॉइंट है बाप के साथ वापिस घर जाना है इसलिए पवित्र बनना है और शरीरी बन बाप की याद में रहे साइलेंस बल से साइन्स पर विजय पानी है अज का मीठा बर्दान है सदा उमंग उत्सहा के पंखो द्वारा उडने और उडाने वाले मजबूत और अथक भवव इसका विशलेशन है आप आत्माए अनेक आत्माओं को उडाने के निमित हो इसलिए उमंग उत्सहा के पंख मजबूत हो सदा इसी सुरती में रहो कि हम ब्राम्मान अर्थात्वी के विश्व कल्यान के जवाबदार है तो आलस से और अलबेलापन स्वतह समापत हो जाएगा कितनी बड़ी रिसपॉंसबिल्टी हमारे उपर सारे विश्व का कल्यान करना बालस और अलबेलापन के लिए तो मार्जन ही नहीं कभी थखेंगे भी नहीं जिसमें और अमंग उत्सा होता है वह अठक होते है वह अपने चहरे और चलन से सदा औरों का भी उमंग उत्सा हब में आजका स्वामान दिखने के लिए और अफ्यास करने के लिए है मैं मजबूत और अथक आत्मा हूं मैं मजबूत और अथक आत्मा हूं इशका स्लोगन है पाप के संग का रंग लगा हुआ हो तो सब बुराया सहजी परिवर्तन हो जाएगी पापके संग का रंग लगा हुआ हो, तो सब बुराईया सहजी परिवर्थन हो जाएगी। छा, कम बूलो, किरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सूध समझकर बोलो, निमित्त भाव, निर्मान भाव, निर्मल्वानी। रंती, दो मिनिट के लिए शक्ति शली योग के प्रकमपन से लाएंगे संगठन में बाबा के खर के लिए। रंती, जिर्मान भावी। झाल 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 कि अच्छान, ओम शैंति, और रोज की तरह, शेडूल जो है, रहता है, उससे दो दिन से परिवटित हुआ है, अम्रतवेला मेडिटेशन चार बचे होगा, और मुदली क्लास बुसरे लिंक में आएका, पौने पाइच बचे, साथ ही जो नेक्स डे की मुदली है, वो प्रिवियस डे, पौने नौ बचे भी रहेगा, बड़ा सत्यान दे, मुदली क्लास का लिंक अलग होगा, अम्रतवेल के लिंक, और एम का लाइब रहेगा, मुदली क्लास का रात्री पौने नौ बचे भी रहेगा, एक्सरे के मुदली और सुभर में पौने पाइच बचे भी रहेगा, छा, वो शन्ति.